Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with Shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस, एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा। जितना आपसे रेजोनेट हो उसे रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस, ये एक टाइमलेस रीडिंग है, तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब भी आपसे रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग आपसे मैच जरूर करेगी। तो गाइज, आज हम रीडिंग करने वाले हैं कि आपकी लाइफ में क्या बदलने वाला है, ठीक है, क्या बदलाव आ रहा है, क्या आप चेंज <clears throat> आ रहा है आपकी लाइफ में, क्या चीजें चेंज होंगी। देखते हैं क्या बड़ा बदलाव आपकी लाइफ में आने वाला है और कैसे आने वाला है, क्या होगा और आपको क्या करना है। तो पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा, क्योंकि मेरे जो वीडियोस होते हैं उनमें मैं गाइडेंस काफ़ी ज़्यादा देती हूँ, ठीक है। कुछ लोग <laughs> कुछ लोग तो होते हैं जो बोल देते हैं मैम आप गाइडेंस काफ़ी ज़्यादा दे देते हो, ठीक है। तो ऐसा है गाइस कि मैं नहीं चाहती कि आप लोग में से कोई भी फंस के रह जाए अपनी लाइफ में, ठीक है। आप लोग एक तरीके से मेरी सोल फैमिली ही हो, ठीक है। और जब मैं देखती हूँ आप लोग को इतना परेशान, तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं आपको सीधे सीधे गाइड कर दूँ कि आप अपने ऊपर फोकस करो, आप दूसरों के ऊपर फोकस मत करो, ठीक है। आप दूसरों से नहीं इतना एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर वो सामने वाला इंसान आपकी फीलिंग्स को अभी नहीं समझ पा रहा है तो उसे टाइम दे दो, अपने ऊपर फोकस करो। चलिए देखते हैं क्या बदलाव आपकी लाइफ में आ रहा है। प्लीज एंजल्स बताइए मेरे व्यूअर्स के लाइफ में क्या बदलाव आ रहा है। कितने कार्ड्स हैं? थ्री कार्ड्स हैं। चलिए खोलेंगे हम। Four of wands, star, death. हम्म, लगा ही था मुझे कि ये कार्ड ना आए बदलाव के नाम पे तो फिर क्या ही फायदा। ये आने की कोशिश कर रहा है। Ten of cups, king of wands, okay, knight of wands, queen of cups. Hmm, क्या चेंज आ रहा है आपकी लाइफ में? Seven of cups, ace of wands, wheel of fortune, Devil, six of wands, ten of pentacles, six of pentacles, bottom से है हाई प्रीस्टेस, इसको ले लेते हैं। यहाँ पर टावर और जस्टिस भी हैं, चलिए इनको रहने देते हैं, इतने सारे कार्ड्स रहने देते हैं। इधर ही आ जाओ, चलो देखते हैं क्या निकला है, क्या बड़ा बदलाव आपकी लाइफ में होने वाला है। गाइस मैं ये देख रही हूँ कि आपकी लाइफ में जो बड़ा बदलाव आ रहा है वो कहीं ना कहीं आपकी लव लाइफ में आ रहा है, बहुत जबरदस्त, ठीक है। यहाँ से जो कार्ड्स निकल कर आए हैं, ठीक है, वो मुझे ये दिखा रहा है कि आपकी लव लाइफ में बहुत जबरदस्त बड़ा बदलाव होने वाला है। और यहाँ पर मैं ये देख रही हूँ गाइस कि बहुत लंबे टाइम से आप कंफ्यूजन में थे, बहुत लंबे टाइम से आप कंफ्यूजन में थे, आपको नहीं चीजें क्लियर हो पा रही थी, आप बहुत, और ये मैं कंफ्यूजन ऐसा देख रही हूँ गाइस कि आप लोग अपनी शादी को लेकर काफी ज्यादा कंफ्यूज थे, ठीक है, बहुत लंबे टाइम से, और अभी भी आप कंफ्यूजन में हो। और ये मैं क्या देख रही हूँ यहाँ पर कि आप या तो मैरिड हो, ठीक है, और आप जिससे मैरिड हो वो आपके कार्मिक पार्टनर हैं, ठीक है, ऐसा यहाँ पर है सिनेरियो। या फिर ऐसा हो सकता है गाइस कि आप लोग चाह रहे हो किसी पर्सन के साथ शादी करना, वो आपके कार्मिक पार्टनर हो सकते हैं यहाँ पर, मैं ये भी देख रही हूँ, ठीक है। और मुझे यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है गाइस के आप लोग कहीं ना कहीं आप लोग की मैरिड लाइफ में, ठीक है, अगर आप लोग मैरिड हो, ठीक है, तो आप लोग की मैरिड लाइफ में कोई यहाँ पर नेगेटिविटी प्रेजेंट है, ठीक है। अगर आप दोनों ऑलरेडी मैरिड हो और आपका कनेक्शन काफी अच्छा चल रहा था, तो मैं ये देख रही हूँ कि आप लोगों के कनेक्शन में कोई ना कोई नेगेटिविटी यहाँ पर प्रेजेंट है। मतलब अभी करंट सिचुएशन में देख रही हूँ कि आपके कनेक्शन में कुछ ना कुछ डेविल प्रेजेंट है यहाँ पर। और अगर आप लोग मैरिड नहीं हो, ठीक है, आप भी सिंगल हो और आपके पर्सन भी सिंगल हैं, तो भी मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ कि आपको काफी कंफ्यूजन है शादी को लेकर, क्योंकि मैं ये देख रही हूँ कि आपके पर्सन की तरफ से आपको कोई आ, कोई क्लैरिटी नहीं है, जिसकी वजह से आप बहुत कंफ्यूजन में हो, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज और जो दिखाई दे रही है वो ये है गाइस कि ऐसा भी है कि आप में से कोई एक पर्सन मैरिड है और एक अनमैरिड है, तो भी आप बहुत ज्यादा कंफ्यूजन में हो, क्योंकि तभी भी आपको चीजें समझ में नहीं आ रही, आपको ऐसा लगता है कि आपके पर्सन आपकी तरफ रिटर्न आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ये देख रही हूँ सिनेरियो। सो बेसिकली मैं ये देख रही हूँ कि कंफ्यूजन बेसिकली यहाँ पर ये बनी हुई है कि वेट करना है कि मूव ऑन करना है, ठीक है। जो लोग मैरिड हैं वो तो कहीं ना कहीं अपने पर्सन को चाह ही रहे हैं, लेकिन जो यहाँ पर मैरिड नहीं अनमैरिड हैं, ठीक है, उनके मैं ये देख रही हूँ कि उनको काफी ज्यादा कंफ्यूजन इस टाइम है, चेंज क्या हो रहा है गाइस? चेंज में यहाँ पर ये देख रही हूँ, सबसे बड़ा बदलाव जो मैं आपकी लाइफ में देख रही हूँ वो ऐसा है कि आपकी लाइफ ही पूरी चेंज हो रही है, ठीक है। मैं ये देख रही हूँ कि आने वाले समय में ना आ, चीजें आपके फेवर में मूव करने वाली हैं। इतना बड़ा बदलाव आपकी लाइफ में जो हो रहा है वो ये है कि <clears throat> चीजें आपके फेवर में मूव करने वाली हैं। अभी तक अगर चीजें आपके हिसाब से नहीं चल रही थी, गुड लक आपके फेवर में नहीं था, आपके अगेंस्ट सारी चीजें हो रही थी, मतलब आप जो चाह रहे थे उसके उलट सब कुछ हो रहा था, आपके हिसाब से काम नहीं हो रहे थे, आपकी मर्जी के हिसाब से कुछ नहीं हो रहा था, चीजें अपने हिसाब से चल रही थी, ठीक है। तो मैं ये देख रही हूँ कि सबसे ज्यादा जो यहाँ पर चेंज आ रहा है वो ये आ रहा है कि आपकी जो आपका जो गुड लक है वो आपके फेवर में आने वाला है समय में, और यहाँ पर आपकी लाइफ पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो रही है। अब यहाँ पर ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो गाइज यहाँ पर ये दिखा रहा है कि ये जो बदलाव है उससे बहुत सारे लोगों की विशेष पूरी होंगी, जो भी उन्होंने विश किया है, और न्यू बिगनिंग होगी। जिस चीज के लिए वो पैशनेट है वहीं पर उनकी न्यू बिगनिंग होगी, ठीक है। तो आपकी लाइफ में बड़ा बदलाव ये है गाइस कि आपकी लाइफ में आपका डिवाइन टाइमिंग नजदीक आ रहा है, ठीक है। एक बहुत लंबे दुख के बाद मैं ये देख रही हूँ कि आपकी लाइफ में डिवाइन टाइमिंग आपके फेवर में आने वाला है, जहां पर आपकी सारी विशेष पूरी होंगी। जहां जहां जिस चीज के लिए आप काफी ज्यादा पैशनेट हो वहां पर आपकी विश पूरी हो रही है गाइस, ठीक है। यहाँ पर मुझे ये दिखाई दे रहा है। इसके अलावा शादी को लेकर मैं देख पा रही हूँ जैसे कि बहुत ज्यादा कंफ्यूजन आपको बनी हुई थी, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि कुछ ना कुछ तो यहाँ पर ऐसा था जो नेगेटिव था आपके कनेक्शन में, ठीक है। चाहे आप मैरिड हो चाहे आप अनमैरिड हो, ठीक है, जो आपके कनेक्शन को बनने नहीं दे रहा था। तो मैं ये देख रही हूँ कि आपके आपका जो ये गुड लक है वो ही आपके कनेक्शन को कहीं ना कहीं मंजिल देने वाला है। आपका जो गुड लक है वो आपके कनेक्शन में आ, बहुत ज्यादा अच्छा होने वाला है, क्योंकि गुड लक आपके फेवर में होगा तो आपका कनेक्शन यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि ठीक हो जाएगा पूरी तरीके से। और अगर आप लोग सिंगल हो गाइस तो आपकी लाइफ में डेफिनेटली कोई न्यू पार्टनर की भी एंट्री होगी विथ नाइट ऑफ वैंड्स, ठीक है। तो ये रीडिंग सभी के लिए निकल कर आई है, चाहे आप मैरिड हो चाहे आप अनमैरिड हो चाहे आप सिंगल हो चाहे जो हो, ठीक है। तो आप लोगों की जो विश है उस हिसाब से मैं बता रही हूँ, क्योंकि स्टार का कार्ड निकल कर आया है, तो जो भी आपकी विश है उस हिसाब से मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ चीजों को। सबसे बड़ा बदलाव आपकी लाइफ में जो ये है वो ये जो है वो ये है कि गुड लक आपके फेवर में होने वाला है आने वाले समय में, ठीक है। तो आप ये देख लीजिए कि आपको क्या विश करना है, क्या आपको मैनिफेस्ट करना है, ठीक है। आपकी कंफ्यूजन दूर होने वाली है, आपके कनेक्शन से नेगेटिविटी दूर होने वाली है, स्पेशली जो लोग शादीशुदा हैं, ऑलरेडी मैरिड हैं, अगर उनके लाइफ में कोई नेगेटिविटी बहुत लंबे टाइम से बनी हुई थी तो वो यहाँ से रिलीज हो रही है पूरी तरीके से। ये आपके लिए बहुत बड़ा बदलाव है, यहाँ से आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी।
ठीक है। और जो लोग चाह रहे थे शादी करना, उनकी शादी नहीं हो पा रही थी, वो कंफ्यूजन में थे कि क्या उनकी लाइफ में करना है, तो इतना बड़ा चेंज आपकी लाइफ में आ गया, पूरी लाइफ ट्रांसफॉर्म हो जाएगी और ये गुड लक आपके फेवर में आएगा, तो चीजें आपके फेवर में मूव करेंगी, फिर जैसा आप चाहोगे वैसा होगा, ठीक है गाइस, जैसा आप चाहोगे वैसा होगा। यहाँ पर मैं ये देख पा रही हूँ किसी कोई पर्सन है, नाइट ऑफ वैंड्स दिखा रहे कोई पर्सन है, ठीक है, जो काफी ज्यादा अट्रैक्शन को आपकी तरफ फील करता है, ठीक है। तो ये देख रही हूँ गाइस कि उसके साथ आपको विक्ट्री सक्सेस मिलेगी आने वाले समय में। पूरी जो रीडिंग निकल कर आई वो कहीं ना कहीं लव लाइफ को लेकर ही निकल कर आई है, ठीक है। तो जो भी आपकी तरफ काफी ज्यादा पैशनेट है, काफी ज्यादा अट्रैक्शन है जिसका आपकी तरफ, उसके साथ मैं विक्ट्री सक्सेस देख रही हूँ आपका आने वाले समय में। तो ये भी आपकी लाइफ में बहुत बड़ा बदलाव है, क्योंकि आप सबसे ज्यादा इसी चीज को मैनिफेस्ट कर रहे हो, ठीक है गाइस। तो और जो लोग गाइस सिंगल हैं गाइस, उनकी लाइफ में डेफिनेटली कोई न्यू पर्सन की एंट्री मैं देख रही हूँ। अगर आप ऑलरेडी चाह रहे हो किसी के साथ कमिटमेंट, तो वो पर्सन आपकी तरफ आ रहा है, लेकिन अगर आप चाह रहे हो कोई न्यू पर्सन तो वो भी आपकी तरफ आ रहा है। तो ये भी मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ गाइस, पूरी सबके लिए ही रीडिंग निकल कर आई। लेकिन यहाँ पर मैं इसके पहले आपको एक चीज बता दूं कि आपकी लाइफ में एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन होगा। सबसे पहले जो ट्रांसफॉर्मेशन में आप पूरी तरीके से चेंज होगे, या ये ट्रांसफॉर्मेशन आपको भी चेंज करेगा। ये जो बड़ा बदलाव है, डेथ का कार्ड जब निकलता है ना गाइस, तो ये आपको ही चेंज करेगा सबसे पहले। ये चीजें जो आएंगी आपकी लाइफ में, ये तब आएंगी जब ये ट्रांसफॉर्मेशन आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब मैं आपको बताती हूँ कि इस ट्रांसफॉर्मेशन में होगा क्या। बेसिकली इस ट्रांसफॉर्मेशन में आपको चेंज किया जाएगा, आपके सोचने के तरीके को चेंज किया जाएगा, आप जिस तरीके से चीजों को देखते हो वो नजरिया चेंज किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो चीजें आपको सर्व नहीं कर रही वो आपकी लाइफ से बाहर अपने आप रिलीज हो जाएंगी। आपके फ्रेंड्स को आप देखोगे कि वो ऑटोमेटिक आपसे दूर हो रहे हैं, अगर वो आपकी आ, <clears throat> आपके लिए सही नहीं है, ठीक है, आपके हायर सेल्फ के लिए सही नहीं है, तो वो ऑटोमेटिक आपकी लाइफ से रिलीज हो जाएंगे, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर जो आपकी लाइफ में आपके लिए अच्छा सोचते हैं और आपके लिए अच्छे हैं वही आपकी लाइफ में रहेंगे, बाकी सारी चीजें रिलीज हो जाएंगी। और यहाँ पर अगर आप में कोई नेगेटिविटी है, अगर आपकी कोई हरकतें बेकार हैं, तो वो भी यहाँ ट्रांसफॉर्म होंगी। तो जब चेंज आता है, ट्रांसफॉर्मेशन आता है, तो इजी नहीं होता है, क्योंकि कोई अपने आप को बदलना नहीं चाहता है, ठीक है। दूसरों से सब एक्सपेक्ट करते हैं बदलने का, लेकिन खुद को कोई नहीं बदलना चाहता, लेकिन आपको यहाँ पर बदलना पड़ेगा, ठीक है। आपको इस ट्रांसफॉर्मेशन के द्वारा इस तरीके की चीजें सिखाई जाएंगी कि आपको खुद को बदलना पड़ेगा। तो या तो आप खुद समझते जाएं और बदलते जाएं, अगर आप खुद नहीं समझेंगे तो फिर डिवाइन ऐसी चीजें करेंगे आपकी लाइफ में कि आपको मजबूर होना पड़ेगा अपनी हरकतों को बदलने के लिए। अगर जैसे मैं आपका सबसे छोटा सा और सही एग्जाम्पल ले लेती हूँ, अगर आप लोग काफी इमोशनल हो और अगर आप अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं करते हो तो आपके इमोशंस को इतना हर्ट किया जाएगा कि आप खुद ही कंट्रोल करना सीख जाओगे, ठीक है। तो ये मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल था जो मैंने आपको बता दिया। तो इस तरीके के ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में मैं देख पा रही हूँ आने वाले समय में। तो जब ये ट्रांसफॉर्मेशन होगा तो बहुत सारी चीजें बदलेंगी, <clears throat> ठीक है ना गाइस। <coughs> हाँ सॉरी। इसके अलावा ये भी देख रही हूँ गाइस के बहुत सारे लोग चाह रहे हैं ये पर्सन के साथ फैमिली, इस पर्सन के साथ आप फैमिली चाह रहे हो, तो यहाँ पर मैं फैमिली बनते हुए भी देख रही हूँ आपकी। लेकिन ये जो चीजें आपके साथ होंगी गाइस, ये सबसे पहले आपको चेंज करेंगी, उसके बाद ये चीजें आपकी लाइफ में होंगी, क्योंकि पहले ये सारी चीजें आपको चेंज करेंगी, ठीक है। जैसे ये दोनों कार्ड्स ऊपर नीचे निकल कर आए ना, तो ये चेंज जो है ना, ये गुड लक जो है ना, वो आपकी लाइफ में इस ट्रांसफॉर्मेशन के बाद आएगा, ठीक है। तो अपने आप सब कुछ हो जाएगा, जो भी आपकी लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है ना, सब अपने आप सॉर्ट आउट हो जाएगी, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, आपकी हर विश ऑटोमेटिक पूरी हो जाएगी। लेकिन उसके पहले का जो ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में होगा, जो बदलाव आपकी लाइफ में होगा, वो काफी दर्दनाक हो सकता है। ये मैंने आपको यहाँ पर बता दिया, तो आपको परेशान नहीं होना, क्योंकि मैं तो आपको टाइम टू टाइम गाइड करती रहूंगी। तो आप यहाँ से चीजों को सीखते जाइएगा, क्योंकि आपको डिवाइन के द्वारा यहीं से गाइडेंस मिलती है, किसी भी टैरो रीडर के थ्रू, जो भी आप टैरो रीडर पसंद करते हो। क्वीन ऑफ कप्स दिखा रहा है गाइस कि बहुत प्यार आपने किसी के साथ किया है, लेकिन वहां आपको कभी भी बराबरी नहीं मिली है, ठीक है। आपको आपने प्यार तो बहुत किया है, लेकिन वहां से आपको कभी बराबर से मिला नहीं है। तो ये भी बड़ा बदलाव आपकी लाइफ में होगा कि वहां से आपको चीजें इक्वल मिलेंगी। अभी तक आपको इक्वल चीजें मिली नहीं है, मतलब जितना आप देते रहे हो उतना आपको मिला नहीं है। तो ये भी आपकी लाइफ में एक बड़ी चीज होने वाली है। इसके अलावा आपके इंट्यूशंस काफी स्ट्रांग हो जाएंगे, ठीक है गाइस। इंट्यूशंस आपके काफी ज्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे, आपको चीजें समझ में आने लगी, क्लैरिटी आपको मिलने लगेगी, और <clears throat> यहाँ पर आप काफी नॉलेजेबल पर्सन बन जाओगे। अगर आप अभी बहुत ज्यादा इन एनर्जीज में रहते हो कि मुझे कुछ समझ में नहीं आता, मेरी लाइफ क्या है, कैसी है, बहुत आपके माइंड में जो क्वेश्चन रहते हैं ना, ऑटोमेटिक सारे क्वेश्चंस धीरे धीरे इस ट्रांसफॉर्मेशन में आपके इन सारे क्वेश्चंस का आंसर मिलता चले जाएगा और आप खुद ही सारी चीजों को सीखते चले जाओगे। फिर आपको जरूरत नहीं पड़ेगी कि आप किसी से जाके पूछो, किसी से जाके हेल्प लो, ठीक है। इतने पावरफुल आपके इंट्यूशंस हो जाएंगे। इसके अलावा टावर और जस्टिस, ये दोनों कार्ड दिखा रहे हैं गाइस कि आप लोगों की लाइफ में यहाँ पर इस समय पर कर्मा भी रिलीज होंगे इस ट्रांसफॉर्मेशन के दौरान, ठीक है। ये तीनों ही कार्ड दिखा रहे हैं कि आपकी लाइफ में इस वक्त आपकी जो अभी तक चीजें थी ना, वो पूरी तरीके से चेंज होंगी। जो टावर है ना, वो भी कहीं ना कहीं आपको हिट कर सकता है, जिसकी जिससे आपकी लाइफ में आप अपने सोचने का, अपने जीने का तरीका पूरी तरीके से बदलोगे, आप चीजों को रिलीज करोगे, लोगों को रिलीज करोगे। इस तरीके का बदलाव मैं देख रही हूँ। और इस समय पर कर्मा की भी एनर्जी है, जस्टिस की भी एनर्जी है, तो कहीं ना कहीं आपके कार्मिक्स भी रिलीज होंगे इस समय, ठीक है। ये आपकी लाइफ में बहुत बड़ा बदलाव है, क्योंकि मेजर अरकाना है यहाँ पर, ठीक है। ये चारों दिखा रहे हैं और आप काफी इंट्यूटिवली स्ट्रांग हो जाओगे। ठीक है गाइस, आप भी कार्मिक्स को यहाँ पर रिलीज करोगे अपनी लाइफ में इस ट्रांसफॉर्मेशन के दौरान, क्योंकि यहाँ पर जस्टिस हो रहा है। ठीक है, तो ये आपकी लाइफ में बड़ा बदलाव है, लेकिन आपकी लाइफ में बदलाव होने के बाद आपको मिलने बहुत कुछ वाला है। तो बस यही है कि जब चीजें खराब होती हैं तो थोड़ा सा पेशेंस बना लो, उसके बाद चीजें ऑटोमेटिक अच्छी हो जाती हैं। ठीक है गाइस, तो ये यहाँ से निकल कर आया है। चलिए इस वाले डेक से देखते हैं क्या रिपीट होता है। मेंटल कॉन्फ्लिक्ट, यहाँ से भी डेविल आया है। इस डेविल की वजह से, नेगेटिविटी की वजह से गाइज आप लोगों के दिमाग में काफी ज्यादा मेंटल कॉन्फ्लिक्ट एनर्जी है, मतलब आप लोग काफी ओवर थिंकिंग करते हो, चीजों की क्लैरिटी आपको मिल नहीं पाती है, बहुत नेगेटिव आप हो जाते हो। सोलर प्लेक्सस चक्रा पर काम कीजिए अपने। ठीक है, डिसेप्शन एंड एनवी, आपकी लाइफ में ऐसे लोग हैं प्रेजेंट इस वक्त में जो आपका अच्छा नहीं चाहते, जो आपकी लाइफ में आ, आपकी लाइफ में जो मास्क लगाए हुए हैं गाइज, आपको नहीं पता वो आपकी पीठ पीछे क्या आपके बारे में बोलते हैं, क्या आपके बारे में बातें करते हैं। ठीक है, आप उन्हें अच्छा समझ रहे हो लेकिन वो अच्छे हैं भी कि नहीं। तो इस तरीके के लोग भी इस आ, <clears throat> इस ट्रांसफॉर्मेशन में आपकी लाइफ से, इस टावर में आपकी लाइफ से रिलीज हो जाएंगे। ठीक है, ये आपकी लाइफ में टिकेंगे नहीं अब, चाहे आपको कितने ही प्यारे क्यों ना हो। एक बात याद रखिएगा गाइज, अगर आप भी किसी कार्मिक पार्टनर के साथ डील कर रहे हो, ठीक है, तो हो सकता है कि वो भी आपकी लाइफ से रिलीज हो जाए हमेशा के लिए, अगर उसके साथ आपका कर्मा पूरा हो गया तो। ठीक है गाइस, यहाँ पर मैंने ये चीज बता दी। डेस्टिनी का कार्ड भी दोबारा निकल कर आया है, तो बस क्या है, ये सारी चीजें आपके <clears throat> फेवर में आएंगी। जो भी चीजें अभी आपके फेवर में नहीं है वो आपके फेवर में आएंगी। गुड लक जब आपके फेवर में होगा गाइस, और ये होगा आपके हेरोफेंट, विजडम की एनर्जी, आपको काफी विजडम मिलेगी, आपको काफी नॉलेज मिलेगी आने वाले समय में, आप काफी नॉलेजेबल पर्सन बनोगे। ठीक है, सॉलिट्यूड देख रही हूं मैं अभी, आप लोग अकेले हो, खुद से बातें करते हो, खुद के साथ हो। ठीक है, कुछ टाइम आप इसी तरीके से रहने वाले हो अकेले, जब तक आपका ट्रांसफॉर्मेशन पूरा नहीं हो जाता आप इसी तरीके से अकेले रहोगे, डिस्कनेक्ट रहोगे लोगों के साथ। ठीक है, आप इस समय डिस्कनेक्ट रहोगे लोगों के साथ, ये सेलिब्रेशन से भी कहीं ना कहीं आप दूर रहोगे। ठीक है, और <clears throat> खुद को पहचानने की कोशिश करोगे, खुद को बदलने की कोशिश करोगे। ये यहाँ से निकल कर आया है। थर्ड आई ओपन होगा गाइज आपका, डार्क से लाइट में मूव करोगे आप। ये एनर्जीज यहाँ से निकल कर आई हैं।
काफी स्ट्रॉन्ग एनर्जीज हैं, ठीक है, और काफी स्ट्रॉन्ग रीडिंग है। तो बेसिकली मैं देख रही हूँ कि आने वाले टाइम आपकी लाइफ में बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है, जिस बदलाव में जो आपके लिए अच्छा है वही आपकी लाइफ में टिकेगा, जो आपके लिए अच्छा नहीं है वो आपकी लाइफ से बाहर निकलेगा और उसको निकालने का काम डिवाइन का है। थर्ड आई आपका डिवाइन ओपन करेंगे। आप कुछ टाइम के लिए लोगों से डिस्कनेक्ट रहोगे, अकेले रहोगे, खुद के बारे में समझोगे, खुद की पावर्स को समझोगे, डार्क से मूव करोगे लाइट की तरफ, ठीक है। डार्क में फंसे हुए हो, किसी नेगेटिव एनर्जी में फंसे हुए हो तो लाइट की तरफ मूव करोगे, विजन आपकी क्लियर होंगे, गुड लक आपके फेवर में आएगा, तो आपकी सारी इच्छाएं पूरी होंगी। ये यहाँ से मैं देख पा रही हूँ। सो आप इस रीडिंग को क्लेम कर सकते हो अगर आप चाहते हो कि आपकी लाइफ में सारी चीजें ईजिली हो जाए, ठीक है, और आप जो चाहते हो वो मैनिफेस्ट हो जाए आपकी लाइफ में, ठीक है गाइस। सो ये है आपकी रीडिंग। आई होप आपको ये रीडिंग पसंद आई हो। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए एंड थैंक यू गाइस।